नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के 86 पे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। Uttar Pradesh Police की तरफ से दोस्तों एक रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, यूपीपी, जी हाँ, ये उत्तर प्रदेश की ये vacancy थी जो कि रेडियो संवर्ग की तरफ से कर्मशाला कर्मचारी की पदों की vacancy थी। आपको बताना चाहेंगे कि इसके लिए एक अपडेट आया है 27 जनवरी 2022। ये लिंक आज से एक्टिवेट होने वाला है जिसके लिए कि आप आवेदन कर सकते हैं। आपको आवेदन कौन-कौन से छात्र कर रहे हैं यहाँ पे, तो वो मैं डिटेल आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। पहले कुछ इंस्ट्रक्शन जान लेते हैं इसके बारे में। जी हाँ, फॉर्म भरने का जो डेट है 27 तारीख से एक्टिव हो गया है। लास्ट डेट आपका 28 फरवरी होगा आवेदन करने का। पेमेंट करने का भी 28 फरवरी रखा गया है। अभी तक यहाँ पे डेट अनाउंस नहीं किया गया आपके एग्जाम को लेकर या हॉल टिकट डाउनलोड करने को लेकर, लेकिन आपको यहाँ से आवेदन करना होगा इसके ऑफिशियल website पे जाके। क्या क्या इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं आवेदन करने के लिए, तो ये थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ। तो सबसे पहले तो आपके पास जो है एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि उस पर वेरीफाई ओटीपी वगैरह आ सके, मैसेज आ सके। एक ईमेल आईडी होना चाहिए जिसपे कि आपको यहाँ पे रजिस्टर करना होगा। Scanned colour passport size photograph चाहिए आपके पास जो कि 11 केबी से 30 केबी के बीच में होना चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। एक सिग्नेचर भी आपका चाहिए यहाँ पे जो कि 5 से 10 केबी के बीच का होना चाहिए। कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आप लोग ईडब्ल्यूएस या ओबीसी या एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो आप आवेदन कीजिएगा यहाँ पे। इसके लिए आपको जो कैटेगरी सर्टिफिकेट लगता है उत्तर प्रदेश के छात्रों के लिए, भाई ध्यान दीजिएगा, तो ये वो लगा सकते हैं। Non creamy layer certificate for OBC category within the period of 1 April 2021 और to the last date the submission of the online application. जी हाँ, आपके आवेदन करने के लास्ट डेट से पहले तक का बना रहना चाहिए ये नॉन क्रीमी लेयर भी, ध्यान रखिएगा। और इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट भी लगेगा किसके लिए, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के छात्रों के लिए। जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट यहाँ पे है यूपी वाले छात्र वो लगाएंगे यहाँ पे यूपी डोमिसाइल। और डिपार्टमेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर जो कि छात्र स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोते हैं या डिपेंडेंट हैं उन पे, वो अपना सर्टिफिकेट भी लगाएंगे यहाँ पे। एक सर्टिफिकेट और मांगा जा रहा है जो कि आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है। ये ओ लेवल का सर्टिफिकेट है जो कि कंप्यूटर डियोक में लगेगा, तो उसका भी सर्टिफिकेशन यहाँ पे आपको लिया जाएगा, यहाँ पे अपलोड कराया जाएगा डियोक या फिर निलेट का। तीसरा अपडेट है बी सर्टिफिकेट मांगा गया है दोस्तों for the national cadet corps के लिए, जो छात्र यहाँ से बिलोंग करते हैं एनसीसी से, तो उनके लिए एनसीसी का सर्टिफिकेट भी यहाँ लगेगा। दोस्तों अगला पोस्ट है यहाँ पे, जो अगला सर्टिफिकेट है ये टेरिटोरियल आर्मी सर्विस सर्टिफिकेट है, जिसमें कि आर्मी से रिलेटेड जो छात्र आवेदन कर रहे हैं उनके लिए है। एक सर्विसमैन अगर आप हैं तो जहां से डिस्चार्ज किए हैं वहां से एनओसी आपको लेना पड़ेगा और वो भी आपको यहां से सर्टिफिकेट मांगा गया है। NOC from जो कंपेंटमेंट अथॉरिटी है ये आपको देगी दोस्तों UP state government citizen employee जो भी आपको अपडेट करता है, जो कि वर्किंग होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगला अपडेट है दोस्तों यहाँ से एक सर्टिफिकेट चाहिए यहाँ पे फॉलोइंग एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स, जिसमें कि आपका सबसे पहले टेंथ का मार्कशीट होना चाहिए, जी हाँ, और आपके जो डेट ऑफ बर्थ उसमें मेंशन होने चाहिए। आईटीआई का सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मांगा गया है आप लोगों से, जिसमें कि 50 से 60 के बी तक का उसका साइज होना चाहिए। उसको डॉक्यूमेंट्स को जेपीजी फॉर्मेट में या पीडीएफ फॉर्मेट में भी देते हैं तो 600 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 50 के बी से 600 के बी से के बीच में होना चाहिए। एप्लीकेशन जो है ये ब्लड फोटोग्राफ अगर आप डालते हैं तो रिजेक्ट हो जाएंगे, इलीगल सिग्नेचर करते हैं तो रिजेक्ट हो जाएंगे, इस ध्यान में रखिएगा। अनक्लियर नहीं होना चाहिए, स्कैन अच्छे से कर लीजिएगा, आवेदन कीजिएगा। Applicants are advise to give their own mobile number और ईमेल एड्रेस, ध्यान रखिएगा अपना ही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देना है आप लोग को, ये बात यहाँ पे मेंशन की गई है। उसी पे आपको यूजर आईडी और पासवर्ड भी भेजा जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये सारे इंस्ट्रक्शन है जो कि आपको फॉलो करने होंगे इस फॉर्म को भरने के लिए, और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो है यहाँ पे आपको दिए गए हैं जो कि इस website के जरिए आपको देखने को मिल रहा है। जो भी आपके डाउट हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे दोस्तों यहाँ पे कि ये सारी डिटेल जो कि फॉर्म भरते समय आपको लगेगा। और देखिए प्रोसेस थर्ड में जब जाएंगे आप यहाँ पे तो आपसे बेसिक डिटेल लिए जाएंगे, एजुकेशनल डिटेल लिए जाएंगे और बेसिक डिटेल फिल कराए जाएंगे आपसे, ठीक है। आप अपने नाम के आगे मिस्टर मिसेज मत लगाइएगा। अप्लीकेंट अपना फुल नेम देंगे, जेंडर नेम देंगे, मेल है या फीमेल है, और प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन देंगे अपने बारे में, है ना, नेशनली नेशनलिटी क्या है आपकी, और अपना ईमेल आईडी भी कंफर्म करेंगे, फ़ोन नंबर भी कंफर्म करेंगे, ओटीपी से उसको यहाँ पे रजिस्टर करना होगा, और टाइप ऑफ वेरिफिकेशन कोड जो है आपको डिस्प्ले होगा, जो कि वहाँ पे डाल के सबमिट कर लेना होगा। तो एक कैप्चा भी दिया रहेगा वहाँ पे फॉर्म भरते समय, तो इन सभी बातों का ध्यान रखिएगा। एजुकेशनल एंड अदर डिटेल की प्रोसेस अगर हम आप देखना चाहें यहाँ पे दोस्तों, तो मैंने आपको जो भी जो सर्टिफिकेट बताए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स के सर्टिफिकेट अपने पास रखिएगा। कोई भी डाउट्स या कोई भी यहाँ पे अगर गलत डेटा देते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा, या फिर अब जब वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस समय कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स के डिटेल हैं ये एक बार अच्छे से मिला लीजिएगा आप लोग अपने पास और फिर आवेदन कीजिएगा। चूँकि एक ही बात ही चीज़ों को दो बार तीन बार लिखा गया है तो इसको बताना बार बार वहाँ उचित नहीं समझ रहा हूँ। लेकिन फॉर्म भरने का जो फीस चार्ज है यहाँ से आपसे जरूर लिया जाएगा, जो कि 28 फरवरी तक लास्ट डेट है, जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। चार सौ रुपया जनरल कैटेगरी के छात्र देंगे और दोस्तों एस सी एस टी से भी 400 लिया जाएगा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ऑल कैटेगरी फीमेल कैंडिडेट है वो भी 400 देंगे, इसमें कोई भी रिलैक्सेशन यहाँ पे नहीं दिया गया है। दोस्तों ध्यान में रखेंगे, आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं इस फीस का और 28 फरवरी से पहले कर लीजिएगा। एज क्राइटेरिया क्या है यहाँ पे आवेदन करने का, तो 20 से लेकर 28 साल तक के छात्रों के लिए यहाँ पे आवेदन करने का मौका दिया जा रहा है। जो कैटेगरी में छात्र हैं यूपी से आते हैं उनको यहाँ पे रिलैक्सेशन भी मिलेगा।
और टोटल 120 पदों की ये टोटल vacancy है। अब बात करते हैं इसके notification की दोस्तों। तो ये notification हमने डाउनलोड कर रखा है यहाँ पे आप लोग के लिए, यहाँ पे देखिएगा, ये देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग, ये इसका notification है जो कि 6 फरवरी से छः, छः जनवरी को ये पब्लिश किया गया था, ठीक है। और आज से इसका फॉर्म भरा जाना है। इसके बारे में हमने आपको सारी डिटेल आपको एक वीडियो के माध्यम से दी थी, तो वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं। सैलरी की बात करें यहाँ पे दोस्तों, इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर आपकी उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक की सैलरी आपको यहाँ से अपडेट की गई है। यहाँ पे 116 और क्रमशः चार कुल 120 पदों की यहाँ vacancy के बारे में अपडेट दिया गया है, जो कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे इसका अपडेट भी दिया गया है। जो भी छात्र आवेदन करना चाहते हैं इस notification को भी पढ़ सकते हैं भली भांति और फिर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे 28 फरवरी से पहले आवेदन जरूर कर लीजिएगा। आवेदन करने का जो लिंक है वो आज से एक्टिवेट हो गया है, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म भरने का। तो आप लोग क्या करेंगे भाई, अपना रजिस्ट्रेशन अगर किए हैं तो भी और नहीं किए हैं तो भी आज से कर लीजिएगा। आवेदन शुल्क यहाँ पे सब कुछ मैंने बता दिया है आपको। यहाँ पे जो भी छात्र आवेदन करना चाहते हैं आवेदन कीजिए। डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या लगेंगे, क्या-क्या जरूरी है यहाँ पे, वो सारी चीज़ें मैंने आपको अभी बताई थोड़ी देर पहले। और यहाँ पे एज क्राइटेरिया के बारे में भी बता दिया है। और आपकी वैवाहिक स्थिति जो इस तरह से होनी चाहिए कि आपका अगर एक से ज़्यादा दो शादियाँ हैं तो आप भाई अगर वो जीवित हैं तो या पुरुष हो या महिला हो, ये आप लोग अयोग्य माने जाएंगे, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। शारीरिक स्वस्थता जो है आपकी जरूरी, यानी कि मेडिकल फिटनेस होनी चाहिए। भर्ती की जो प्रक्रिया है दोस्तों, Uttar Pradesh Police रेडियो अधीनस्थ सेवा अधिनियम 2015 के तहत यहाँ पे अधीन की जाएगी। और ऑनलाइन जो है प्रक्रिया, जो आपके एग्जाम पैटर्न है उसको अगर हम बात करें तो 100 अंकों का ये एग्जाम होगा, हिंदी का, विज्ञान और सामान्य ज्ञान का 100 अंक होगा। और आपका संख्यात्मक और मानसिक योग्यता जो है यानी कि मैथ और रीजनिंग का टेस्ट 100 नंबर का होगा। और जो भी छात्र मानसिक अभिरुचि परीक्षा यानी कि रीजनिंग की बात हो रही है यहाँ पे, ये यहाँ पे 100 नंबर का उनका अलग से टेस्ट होगा। संख्यात्मक यानी कि सॉरी एप्टीट्यूड की बात हो रही है यहाँ पे, तो 100 अंक यहाँ होगा। मतलब कि 400 अंकों का ये टोटल पेपर होने जा रहा है आपका। ढाई घंटे का समय मिलेगा आपको इस एग्जाम को देने के लिए। ऑनलाइन लिखित परीक्षा में आपको 50% मार्क्स लेकर आने होंगे, तभी आप यहाँ पे क्वालिफाई नेचर में जाएंगे। और इस जो है नॉर्मलाइजेशन के आधार पे आपका यहाँ पे चयन किया जाएगा। ये वो सेलेक्ट करने का ये एक रूल दिया गया है यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन करने का, तो इसके अनुसार यहाँ लिया जाएगा। पुरुषों की बात करें तो यहाँ पे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होगी, जिसमें कि उनकी हाइट जो है ना एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति से आते हैं तो, अनुसूचित जनजाति से आते हैं तो 160 सेंटीमीटर पे आपको यहाँ पे लिया जाएगा। सीने की माप अगर देखें यहाँ पे दोस्तों तो उनासी सेंटीमीटर बिना फुलाए और चौरासी फुलाकर होना चाहिए। यह सामान्य अन्य वर्ग पिछड़ा ओबीसी और एसटी कैटेगरी से, एससी कैटेगरी से जो छात्र आते हैं। और यहाँ पे दोस्तों पाँच सेंटीमीटर का जो फुलाव अनिवार्य है, ये ध्यान रखिएगा। जो अनुसूचित जनजाति से आते हैं यानी एसटी कैटेगरी से आते हैं उनको यहाँ पे फुलाकर 82 सेंटीमीटर होना चाहिए और ये पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए जितना भी हो उनका, ठीक है। अब यहाँ पे महिलाओं की बात करें तो हाइट की बात करें तो यहाँ पे एक सौ बावन सेंटीमीटर है जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी की छात्राओं को, और एसटी कैटेगरी की छात्राओं को अगर हम बात करें तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हाइट जरूरी है। महिलाओं के लिए, अभ्यर्थियों के लिए जो है चालीस किलोग्राम का यहाँ पे वजन होना ज़रूरी है महिलाओं के यहाँ पे शारीरिक दक्षता में। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। यहाँ पे इसमें दौड़ भी है, जी हाँ, यहाँ पे शारीरिक दक्षता परीक्षा की बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे दौड़ भी है, 4.8 किलोमीटर की दौड़ है, पुरुषों को 28 मिनट में कंप्लीट करना है और महिलाओं को 2.4 किलोमीटर दौड़ 16 मिनट में करना है। तो दौड़ ज़्यादा कठिन नहीं है, आराम से आप लोग इसको क्लियर भी कर सकते हैं। ओके, तो लिखित परीक्षा अभिलेखों की समीक्षा होगी, शारीरिक मानदंड यहाँ पे परीक्षा होगी उसकी, है ना, फिजिकल का भी होगा परीक्षा। लिखित और अभिलेखों के अनुसार अगर देखा जाए और शारीरिक मानदंडों के अनुसार देखा जाए तो आपका मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा, चयन की सूची बनाई जाएगी और उसके आधार पर आपका चयन किया जाएगा। तो ये है सिलेक्शन प्रोसीजर। दोस्तों यहाँ से वो सारी डिटेल मैंने आपको जो कि महत्वपूर्ण थी वो आपको अपडेट कर दिया। फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ और भी डेटाज आपको यहाँ पे चाहिए इसके लेकर रिगार्डिंग, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। ऑल द बेस्ट. और इस पीडीएफ के नोटिफिकेशन को पाने के लिए प्लीज़ चैनल के टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक हमने चैनल के अबाउट में दे रखा है, या फिर आप सर्च कर लीजिएगा एडुकेशन के 86। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।